दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी की रूस यात्रा ऐसे समय पर हो रही है जब अमेरिका में नाटो गठबंधन एक महत्वपूर्ण बैठक कर रहा है और इस बैठक में रूस के खिलाफ रणनीति को धार दिए जाने की संभावना है। हालांकि अमेरिका कितनी भी बैठकें कर ले, लेकिन भारत किसी भी कीमत पर रूस के साथ दोस्ती को कम करने के लिए तैयार नहीं है। इसका कारण यह है कि रूस ने भारत को हर मुश्किल समय में मदद की है, खासकर युद्ध क्षेत्र में। तो दोस्तों, ऐसे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि भारत को रूस ने कौन कौन से हथियार दिए हैं। भारत को रूस ने Su30mki लड़ाकू विमान दिए हैं। यह भारतीय वायुसेना का मुख्य युद्धक विमान है। अब भारत में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कंपनी इसका उत्पादन करती है। इसके बाद हम बात करते हैं MIG29 की। यह भारतीय वायुसेना में शामिल पहला सुपरसोनिक लड़ाकू विमान है। यह दुनिया का एकमात्र ऐसा लड़ाकू विमान है जिसका इस्तेमाल 60 से अधिक देशों ने किया है। ये विमान बहुत ही पुराने हो चुके हैं, इसलिए अब भारतीय वायुसेना इन्हें धीरे धीरे रिटायर कर रही है। इसके बाद अब हम बात करते हैं INS Vikramaditya की। भारत ने INS Vikramaditya को 2.3 अरब डॉलर में रूस से खरीदा है। दोस्तों, INS Vikramaditya Kyiv class के विमान वाहक पोत का अपग्रेडेड वर्जन है। इससे पहले इस युद्ध पोत का नाम बाकू था। इसके बाद 1991 में इसका नाम बदलकर एडमिरल गोर्शकोव कर दिया गया था। ये था INS Vikramaditya विमान वाहक पोत जिसे हमने रूस से खरीदा है। दोस्तों, इसके बाद भारत ने 2018 में रूस के साथ S-400 air defence missile system को खरीदने के लिए 5.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर के सौदे पर हस्ताक्षर किए थे। इन पैसों से 5 यूनिट खरीदी गई थी। इनमें से 3 यूनिट की डिलीवरी हो चुकी है और अभी 2 यूनिट बाकी हैं। ये 2 यूनिट इस साल भारत आ सकती हैं। S-400 को दुनिया का सबसे शक्तिशाली एयर डिफेंस सिस्टम माना जाता है। इसके बाद हम आगे बढ़ें तो हम देखेंगे कि भारत और रूस ने संयुक्त रूप से bramosh missile विकसित की थी। यह bramosh missile दुनिया की एकमात्र मिसाइल है जिसे जल, थल, नभ से फायर किया जा सकता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि भारत की इस मिसाइल से अमेरिका भी खौफ खाता है, क्योंकि इसको रोकने की ताकत दुनिया में किसी भी देश के पास नहीं है। तो दोस्तों, ये थी भारतीय वायुसेना और मिसाइल्स की बात। अब हम बात करते हैं भारतीय थल सेना के लिए रूस ने क्या क्या हथियार प्रोवाइड करवाए हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ टैंक्स की, तो BMP-2 भारतीय थल सेना का आर्म्ड व्हीकल है। इसका इस्तेमाल युद्ध क्षेत्र में सैनिकों को तेजी से पहुंचाने और मेडिकल इक्विपमेंट के लिए किया जाता है।
इसके अंदर बैठे सैनिक दुश्मन के हैवी फायरिंग से सुरक्षित रहते हैं। इसमें 30 mm की मशीन गन लगी हुई है जो दुश्मनों पर हमले के काम आती है। रूस ने भारतीय सिपाहियों के लिए AK-203 rifle भी प्रदान की है। दोस्तों, इस राइफल का भारत में लाइसेंस के तहत उत्पादन भी किया जा रहा है। AK-203 के 6 लाख राइफलों का उत्पादन उत्तर प्रदेश के अमेठी में स्थित कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में किया जाना है। रूस ने भारत को कम से कम 3 एक्युला क्लास की परमाणु पनडुब्बी लीज पर प्रदान की हैं। हालांकि लीज पूरी होने के बाद ये सभी परमाणु पनडुब्बियां रूस वापस लौट चुकी हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि रूस किसी को भी अपनी परमाणु पनडुब्बियां लीज पर नहीं देता है, लेकिन भारत इकलौता ऐसा देश है जिसे रूस ने अपनी परमाणु पनडुब्बियां लीज पर दी थी। इससे ये पता चलता है कि भारत का रूस के साथ कितना घनिष्ठ संबंध है। दोस्तों, अब बात करें T-90 tanks की, तो ये रूस में निर्मित एक तीसरी पीढ़ी का युद्धक टैंक है। भारत ने रूस से 1200 से अधिक T-90 tanks को लाइसेंस के तहत भारत में निर्मित किया है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि भारत ने रूसी T-90 tanks में काफ़ी कुछ बदलाव किए हैं। इसके बाद इसका नाम T-90 Bhishma रखा गया है। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत ने रूस से MiG29 के दो वेरिएंट खरीदे थे। एक वेरिएंट था MiG29 और दूसरा था MiG29k। दोस्तों, MiG29 के बारे में मैंने आपको बता दिया है। ये जो MiG29k हैं ये एक कैरियर बेस्ड लड़ाकू विमान है। इसे एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट किया जा सकता है। तो दोस्तों, रूस भारत को इतने सारे हथियार प्रोवाइड करवाता है और भारत का किसी भी देश के साथ युद्ध हो, रूस हमेशा भारत के साथ खड़ा रहता है। तो कुछ तो बात है भारत रूस की इस दोस्ती में। तो दोस्तों, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि भारत को रूस से ये जो भी हथियार मिले हैं इनमें से सबसे खतरनाक हथियार कौन सा है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत मेरे प्यारे दोस्तों।